यह है डिग्री पार्ट वन का हिंदी का सौ मार्क का क्वेश्चन जो कि ग्रुप डी टू एफ के लिए है और ये सेकंड सिटिंग का है, सौ मार्क के लिए है। हम आप लोग को इसका आंसर बताने जा रहे हैं, आप लोग अपना आंसर चेक कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है यहाँ पर, छायावाद शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, मटू मुकुटधर पांडे ने। क्वेश्चन नंबर दूसरा है यहाँ पर, आचार्य नंदन दुलारे वाजपेयी ने छायावाद का प्रवर्तक किसे माना है? तो क्वेश्चन नंबर दूसरा का आंसर जो है यहाँ पर डी हो जाएगा, मुकुटधर पांडे को। क्वेश्चन नंबर तीसरा है यहाँ पर, छायावाद स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह है, यह कथन किसका है? तो तीसरा का आंसर जो है वो यहाँ पर सी हो जाएगा, डॉक्टर नागेंद्र। क्वेश्चन नंबर चौथा है यहाँ पर, छायावाद के कवि चतुष्टय में कौन नहीं है? तो यहाँ पर चौथा का आंसर जो है वो हो जाएगा यहाँ पर D, doctor Rajkumar Verma. Question number पाँचवा है यहाँ पर, कामायनी के रचयिता कौन है? तो पांचवा का आंसर जो है वो बी हो जाएगा, जयशंकर प्रसाद। क्वेश्चन नंबर छठा है यहाँ पर, अरुण या मधुमय देश का किसकी पंक्ति है? तो क्वेश्चन नंबर यहाँ पर छठा का आंसर जो है वो हो जाएगा यहाँ पर डी। क्वेश्चन नंबर सातवां है, घी की कचौड़ी किस कविता से संबंध है? तो क्वेश्चन नंबर सात का आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा, जूही की कला, जूही की कली। क्वेश्चन नंबर आठवां यहाँ पर, दो प्रेमी है यहाँ, एक जब बड़े सांच आल्हा गाता है, किस कविता की पंक्ति है यह? तो क्वेश्चन नंबर आठ का आंसर जो है वो यहाँ पर ए हो जाएगा, गीत अगीत का। क्वेश्चन नंबर नौवां है यहाँ पर, क्वेश्चन नंबर नौवां यहाँ पर कह रहा है प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना कब हुई थी? तो नौवां का आंसर जो है वो बी हो जाएगा, 1935 में। क्वेश्चन नंबर दसवां है यहाँ पर, मार्क्सवादी जीवन दर्शन की साहित्यिक अभिव्यक्ति किस काल के नाम से जानी जाती है? तो क्वेश्चन नंबर दस का आंसर जो है वो डी हो जाएगा, नई कविता। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है यहाँ पर, राष्ट्र किस कवि को कहा गया है? तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का आंसर जो है वो यहाँ पर हो जाएगा डी, दिनकर को। क्वेश्चन नंबर बारह है, इनमें कौन प्रयोगवादी कवि नहीं है? तो इसका आंसर जो है वो हो जाएगा आप लोग को क्वेश्चन नंबर बारह है और इसका आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह है यहाँ पर, उर्वशी के लेखक कौन है? तो क्वेश्चन नंबर तेरह का आंसर जो है वो यहाँ पर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह है, कामायनी में श्रद्धा किसका प्रतीक बताया गया है? तो क्वेश्चन नंबर चौदह का आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा, हृदय का। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, कामायनी को मानवता का रसात्मक इतिहास किसने कहा है? तो पंद्रह नंबर क्वेश्चन का आंसर जो है वो यहाँ पर सी होगा, मुकुटधर पांडे ने। क्वेश्चन नंबर सोलह है यहाँ पर, प्रेम और सौंदर्य का कवि किस छायावादी कवि को कहा जाता है? तो सोलह नंबर क्वेश्चन का आंसर जो है वो यहाँ पर ए हो जाएगा, प्रसाद को। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, हरिजन गाथा किसकी कविता है? तो सत्रह नंबर का आंसर जो है वो यहाँ पर डी हो जाएगा, नागार्जुन को। क्वेश्चन नंबर अठारह है यहाँ पर, रामधारी सिंह दिनकर का जीवन काल क्या है? तो इसका आंसर जो है वो हो जाएगा सी, 1908 से उन्नीस सौ चौहत्तर। इसका आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बीस है यहाँ पर, वैद्यनाथ मिश्र किस कवि का दूसरा नाम है? तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस का आंसर जो है वो आप लोग को हो जाएगा यहाँ पर बी, नागार्जुन को। क्वेश्चन नंबर बीस है यहाँ पर, वो चिंता की पहली रेखा किस रचना की पंक्ति है? तो बीस नंबर क्वेश्चन का आंसर भी ए हो जाएगा यहाँ पर, कामायनी। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर इक्कीस है, कनुप्रिया के लेखक कौन है? तो इक्कीस नंबर क्वेश्चन का आंसर जो है वो यहाँ पर बी हो जाएगा, धर्मवीर भारती। क्वेश्चन नंबर बाईस है यहाँ पर, अंधा युग किस विद्या क्या है? अंधा युग की विद्या क्या है? क्वेश्चन नंबर बाईस का आंसर जो है वो यहाँ पर डी हो जाएगा, गीत नाट्य है ये। क्वेश्चन नंबर तेईस है यहाँ पर, अकाल और उसके बाद किसकी कविता है? तो तेईस नंबर क्वेश्चन का आंसर ए हो जाएगा, नागार्जुन। चौबीस नंबर क्वेश्चन है, महाभारत पर आधारित धर्मवीर भारती की कौन सी रचना है? तो यहाँ पर चौबीस नंबर क्वेश्चन का आंसर जो है वो यहाँ पर सी हो जाएगा, अंधा युग। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, आंसू किसकी रचना है? पच्चीस नंबर क्वेश्चन का आंसर बी हो जाएगा यहाँ पर, जयशंकर प्रसाद। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, लहर के रचयिता कौन है? छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, लहर के रचयिता कौन है? इसका आंसर हो जाएगा ए, जयशंकर प्रसाद। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, दीन कविता के लेखक कौन है? तो इसका आंसर जो है ए हो जाएगा, अज्ञेय। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस यहाँ पर है, मनुज का श्रेय किसकी कविता है? तो अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन का आंसर बी हो जाएगा, रामधारी सिंह दिनकर। उनतीस नंबर क्वेश्चन है नेक्स्ट, राम की शक्ति पूजा के कवि कौन है? तो बीस नंबर क्वेश्चन का आंसर जो है वो यहाँ उनतीस नंबर उनतीस नंबर क्वेश्चन का आंसर जो है वो यहाँ पर सी हो जाएगा, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। क्वेश्चन नंबर तीस है यहाँ पर, आंसू किस प्रकार का काव्य है? तो तीस नंबर क्वेश्चन का आंसर ए हो जाएगा, विरह प्रेम काव्य है ये। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, निराला की कौन सी रचना कृतिवास रामायण पर आधारित है? तो इकतीस नंबर क्वेश्चन का आंसर डी हो जाएगा यहाँ पर, राम की शक्ति पूजा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर बत्तीस है, शेफालिका के कवि कौन है? तो यहाँ पर बत्तीस नंबर क्वेश्चन का आंसर जो है वो बी हो जाएगा, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, अपना गान के लेखक कौन है? तो तैंतीस नंबर क्वेश्चन का आंसर जो है वो यहाँ पर जो है आप लोग का ए हो जाएगा, मुक्तिबोध। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, मैं यही हूँ किसकी रचना है? तो चौंतीस नंबर क्वेश्चन का आंसर जो है वो यहाँ पर सी हो जाएगा, अज्ञेय। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है यहाँ पर, वसंत की अफगानी कविता का मुख्य विषय क्या है? तो पैंतीस नंबर क्वेश्चन का आंसर जो है वो बी हो जाएगा, नारी का सौंदर्य। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर छत्तीस है, लोहा पीटने वाले श्रमिक का चित्रण नागार्जुन की किस कविता में है? तो छत्तीस नंबर क्वेश्चन का आंसर जो है वो हो जाएगा डी, वो इनमें से कोई भी नहीं है।
सैंतीस नंबर क्वेश्चन है यहाँ पर, इतिहास की हवा किसकी रचना है? तो सैंतीस नंबर क्वेश्चन का आंसर जो है वो बी हो जाएगा, अज्ञेय की रचना है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, बापू कविता के कवि कौन है? तो इसका आंसर जो है वो सी हो जाएगा, दिनकर। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है यहाँ पर, साँझ का बादल किसकी रचना है? तो क्वेश्चन नंबर उनचालीस का आंसर जो है वो यहाँ पर हो जाएगा, उनचालीस का आंसर ए हो जाएगा, धर्मवीर भारती। क्वेश्चन नंबर चालीस है यहाँ पर, तुम लोग से दूर की रचयिता कौन है? तुम लोगों से दूर इसकी रचयिता कौन है? तो चालीस नंबर क्वेश्चन का आंसर बी हो जाएगा, मुक्तिबोध। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर इकतालीस है, गीत फरोश के कवि कौन है? तो इकतालीस नंबर क्वेश्चन का आंसर जो है वो डी हो जाएगा, भवानी प्रसाद मिश्र। क्वेश्चन नंबर बयालीस है, छल किसकी रचना है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस है, तार सप्तक का प्रकाशन किस वर्ष हुआ था? तो तैंतालीस नंबर क्वेश्चन का आंसर डी हो जाएगा, उन्नीस सौ तैंतालीस ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, विरह और वेदना की कावित्री किसने किसे कहा जाता है? तो यहाँ पर चौवालीस नंबर क्वेश्चन का आंसर जो है ए हो जाएगा, महादेवी वर्मा को। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर पैंतालीस है, मेरे दीपक किसकी रचना है? तो पैंतालीस नंबर क्वेश्चन का आंसर जो है वो डी हो जाएगा, महादेवी वर्मा को। क्वेश्चन नंबर छियालीस है यहाँ पर, तुम गा दो के रचयिता कौन है? तो छियालीस का आंसर जो है वो डी हो जाएगा, हरिवंश राय बच्चन। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है यहाँ पर, मंगल वर्षा के कवि कौन है? तो सैंतालीस का आंसर जो है वो यहाँ पर सी हो जाएगा, भवानी प्रसाद मिश्र। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है यहाँ पर, नव संस्कृति के लेखक कौन है? तो अड़तालीस नंबर क्वेश्चन का आंसर जो है वो ए हो जाएगा, धर्मवीर भारती। क्वेश्चन नंबर उनचास है, इनमें से कौन दिनकर की रचना नहीं है? तो क्वेश्चन नंबर उनचास का आंसर सी हो जाएगा, वेदना और कल्पना। क्वेश्चन नंबर पचास है, इनमें से कौन हरिवंश राय बच्चन की रचना नहीं है? यहाँ पर भी नहीं पूछा गया है, तो पचास नंबर क्वेश्चन का आंसर जो है वो डी हो जाएगा, छल। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर इक्यावन है, अयासी से रोशनी किसकी रचना है? तो इक्यावन नंबर क्वेश्चन का आंसर सी हो जाएगा, मुक्तिबोध। क्वेश्चन नंबर बावन है यहाँ पर, अबे सुन बे गुलाब किसकी पंक्ति है? तो बावन का आंसर जो है वो यहाँ पर डी हो जाएगा, निराला की पंक्ति है। क्वेश्चन नंबर तिरपन है यहाँ पर, टेसु निकले मुकुलों के गच्छे गदराए किसकी पंक्ति है? तो यहाँ पर तिरपन नंबर क्वेश्चन का आंसर जो है वो आप लोग को बताना है, ये क्वेश्चन जो है कुछ डाउट भरा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर चौवन, विरह का जल, क्वेश्चन नंबर चौवन है यहाँ पर, विरह का जलजात जीवन किसकी पंक्ति है? तो चौवन नंबर क्वेश्चन का आंसर जो है वो ए हो जाएगा यहाँ पर, महादेवी वर्मा। क्वेश्चन नंबर पचपन है, इनमें कौन संक्षेपण का दूसरा नाम नहीं है? तो पचपन का आंसर जो है वो यहाँ पर ए हो जाएगा, संक्षिप्त लेखन।
क्वेश्चन नंबर छप्पन है यहाँ पर, संक्षेपण प्रक्रिया का पहला कदम क्या है? तो छप्पन का आंसर जो है वो ए हो जाएगा, मूल अंश को पढ़ना। क्वेश्चन नंबर संतावन है, संक्षेपण में संक्षेपण में कितनी शब्द संख्या रखी जाती है? तो संतावन का आंसर जो है आप लोग को यहाँ पर ए हो जाएगा, एक तिहाई। क्वेश्चन नंबर अंठावन है, किस संक्षिप्त कथन को विस्तारपूर्वक लिखना क्या कहलाता है? किसी संक्षिप्त कथन को विस्तारपूर्वक लिखना क्या कहलाता है? तो अंठावन नंबर क्वेश्चन का आंसर जो है ए हो जाएगा, पल्लवन। क्वेश्चन नंबर उनसठ है यहाँ पर, पल्लवन की विपरीत इसमें क्या होता है? तो उनसठ का आंसर जो है वो यहाँ पर हो जाएगा डी, संक्षेपण। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर साठ पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर साठ यहाँ पर पूछा गया है, नोटिंग किसकी या किसका दूसरा नाम है? तो नोटिंग जो है किसका दूसरा नाम है? तो ये अनुवाद का दूसरा नाम है। क्वेश्चन नंबर इकसठ है यहाँ पर, इनमें से कौन टिप्पण का भेद नहीं है? तो इकसठ का आंसर जो है वो डी हो जाएगा, कल्पनात्मक टिप्पण। क्वेश्चन नंबर बासठ है यहाँ पर, प्रारूपण का अन्य नाम इनमें से कौन नहीं है? तो बासठ का आंसर जो है वो बी हो जाएगा, आलेखन प्रारूपण का दूसरा नाम नहीं है। क्वेश्चन नंबर तिरसठ है, प्रारूपण का प्रयोग कहाँ होता है? तो तिरसठ का आंसर जो है वो सी हो जाएगा, कार्यालय में। क्वेश्चन नंबर चौंसठ है, ड्राफ्टिंग को ड्राफ्टिंग को हिंदी में क्या कहा जाता है? तो चौंसठ नंबर क्वेश्चन का आंसर जो है वो यहाँ पर सी हो जाएगा, प्रारूपण। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है, ट्रांसलेशन को हिंदी में क्या कहते हैं? तो क्वेश्चन नंबर पैंसठ का आंसर जो है वो यहाँ पर हो जाएगा बी, अनुवाद। क्वेश्चन नंबर छियासठ है, अनुवाद एक शिल्प है, यह कथन किसने कहा था? तो छियासठ नंबर क्वेश्चन का आंसर जो है वो डी हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट है सड़सठ नंबर क्वेश्चन, इसमें कौन अनुवाद का प्रकार नहीं है? तो सड़सठ नंबर क्वेश्चन का आंसर भी डी हो जाएगा, यहाँ पर प्रारूपण जो है वो अनुवाद का प्रकार नहीं है। क्वेश्चन नंबर अड़सठ यहाँ पर पूछा जा रहा है, अनुवाद में से कम से कम कितनी भाषाओं का ज्ञान आवश्यक है? तो अड़सठ का आंसर जो है वो डी हो जाएगा, दो। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर है, एजेंट की हिंदी किसमें इनमें से कौन है? एजेंट की हिंदी इनमें से कौन है? तो उनहत्तर नंबर क्वेश्चन का आंसर जो है वो हो जाएगा यहाँ पर बी, अभिकर्ता। क्वेश्चन नंबर सत्तर यहाँ पर पूछा जा रहा है, ब्रॉडकास्टिंग का हिंदी अर्थ क्या होता है? तो सत्तर का आंसर जो है वो यहाँ पर ए हो जाएगा, प्रसारण। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर इकहत्तर है, मेमोरेंडम को हिंदी में हिंदी में इनमें से कौन नहीं है? मेमोरेंडम का हिंदी यहाँ पर पूछा जा रहा है, तो इकहत्तर का आंसर जो है वो यहाँ पर बी हो जाएगा, ज्ञापन। क्वेश्चन नंबर बहत्तर है, वैलिडिटी का अर्थ हिंदी अर्थ इनमें से कौन है? तो बहत्तर का आंसर जो है वो हो जाएगा यहाँ पर डी, समापन।
क्वेश्चन नंबर यहाँ पर तिहत्तर है, आसमान पर चढ़ना का अर्थ क्या होगा? आसमान पर चढ़ना का अर्थ क्या होगा? ये एक प्रकार का मुहावरा है। और तिहत्तर नंबर क्वेश्चन का आंसर जो है वो यहाँ पर डी हो जाएगा, अत्यधिक प्रशंसा करना। चौहत्तर नंबर क्वेश्चन है, राजकाज में कोरा होना का अर्थ क्या बात है? यहाँ पर अर्थ बताना है, कामकाज में कोरा होना। तो चौहत्तर नंबर का आंसर जो है वो हो जाएगा यहाँ पर डी, काम न करना। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर पचहत्तर है, पाँव बारह होना का अर्थ क्या है? तो पचहत्तर का आंसर जो है सी हो जाएगा, लाभ ही लाभ होना। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर छिहत्तर है, उल्लू सीधा करने का अर्थ पूछा जा रहा है। तो छिहत्तर का आंसर जो है, छिहत्तर नंबर क्वेश्चन का आंसर बी हो जाएगा, अपना काम निकालना। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है यहाँ पर, और सतहत्तर का आंसर जो है वो यहाँ पर सी हो जाएगा। अठहत्तर नंबर क्वेश्चन है और इसका आंसर जो है बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनासी है यहाँ पर, कोयले की दलाली में मुंह काला का क्या अर्थ है? तो उनासी का आंसर जो है वो यहाँ पर हो जाएगा बी, बुरे काम में बुराई मिलना। क्वेश्चन नंबर अस्सी यहाँ पर है, शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। तो अस्सी नंबर क्वेश्चन का आंसर जो है ए हो जाएगा, अवशेषण। क्वेश्चन नंबर इक्यासी है, निम्नलिखित में से कौन शुद्ध शब्द का चयन करना है? तो इक्यासी नंबर क्वेश्चन का आंसर जो है डी हो जाएगा, उन्नति। और यहाँ पर बेरासी नंबर क्वेश्चन है, दिए गए शब्दों में शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन है? तो बेरासी का आंसर जो है वो यहाँ पर बी हो जाएगा।